आज की सभा में उपस्थित सभी सम्माननिय नागरिक बंधो, मंच पर आसीन अगरवाल समाज के अध्यक्ष सम्माननिय श्री जग्दीश भाई जी, उपाध्यक्ष सम्माननिय श्री अरुन भाई, संयोजग सम्माननिय श्री शतीस भाई, सहमंत्री सम्माननिय श्री आलोग जी और कोशाध्यक्ष सम्माननिय श्री संजय जी, मेरे सहयोगी और भारत स्वाभिमान के अंदरप्रदेश के अध्यक्ष बाई श्री श्रीधर जी और बाई श्री आनंद जी मैं आप सब का बहुत आभरी हूँ आप यहाँ उपस्तित हैं और मुझे आप से समबाद करने का समय मिल रहा है मैं सबसे पहले अगरवाल समाच का बहुत बहुत आभर व्यक्त करता हूँ जिनों ने इतनी सुन्दर व्यवस्था की है और मुझे आपके सामने प्रस्तुत होने का मौका दिया है अगर आपकी अनुमती हो तो मैं ये सारे पंखे बंद कराना चाहता हूँ क्योंकि ये डिस्टरब कर रहा है पंखे सब बंद कर दो थोड़ी देर गर्मी में हम बैठे हैं मैं भी बैठूँगा आप भी बैठे सारे पंखे बंद कर दो भारत देश के बारे मैं मुझे आप से संबाद करने का जो मौका दिया है अगरवाल समाज ने इसके लिए मैं हमेशा उनका आभारी रहूंगा क्योंकि मेरे दिल में मेरे मन में भारत के बारे में बहुत सारे विचार बहुत सारी कलपनाएं बहुत सारी योजनाएं पिछले बीस वर्षों से आती रहती हैं और कल जब मैंने अगरवाल समाज की तरफ से आयोजी ताज के कारिकरम की जानकारी ली तो मुझे बहुत आनंद हुआ कि मेरे मन के विशय पर मुझे बात करने का मौका मिल रहा है इसलिए मैं आपका बहुत आभरी हूँ भारत देश की मेरी जो कलपना है उसको दो हिस्सों में मैं बाटूंगा भारत है कैसा वरतमान में और बनाना कैसा है हमको भारत इसलिए ये जो विशय है मेरे सपनों का भारत बजाए इसके हमारे सपनों का भारत हम सब के सपनों में कुछ ने कुछ भारत है हम कैसा भारत चाहते हैं किस भारत के लिए हमारे मन में तड़प है कलपना है किस भारत के बारे में हमारे शहीदों के मन में कलपना थी तड़प थी ये सब मैं आज के व्याख्यान में शामिल करूँगा भारत की आज की वर्तमान इस्तिती से मैं शुरू करता हूँ अभी थोड़े दिन पहले हमारी भारत सरकार ने एक बहुत बड़ी रिपोर्ट प्रकाशित की है और उस रिपोर्ट को बनाने वाले एक बहुत बड़े अर्थशास्त्री है उनका नाम है प्रोफेसर अर्जुन सेन गुपता बहुत बड़े अर्थशास्त्री है हमारे देश में बहुत थोड़े से अर्थशास्त्री ऐसे हैं जिनका सारी दुनिया में सम्मान होता है प्रोफेसर अर्जुन सेन गुपता ऐसे ही अर्थशास्त्री है भारत देश का एक बहुत बड़ा विभाग है योजना आयोग बहुत लंबे समय तक प्रोफेसर अर्जुन सेन गुपता वहाँ उपाध्यक्ष रहे है योजना आयोग का जो अध्यक्ष होता है वो तो प्रधान मंतुरी होता है उपाध्यक्ष कोई ऐसा विशशक ये प्रोफेसर अर्जुन सेन गुपता है और बहुत लंबे समय तक भारत सरकार के आर्थिक सलाकार रहे हैं श्रीमति इंद्रा गांदी के जमाने में और बंगाल की जो सरकार चलती है वहाँ भी बहुत लंबे समय तक आर्थिक सलाकार रहे हैं सारी दुनिया के देशों में उन्हें बुलाया जाता है वो लेक्चर्स देने जाते हैं अर्थशास्त्र विशह उनका बड़ा पक्का विशह है तो ऐसे एक व्यक्ति को सरकार ने कहा कि आप भारत के बारे में थोड़ी जानकारियां एकठी करिए क्योंकि भारत सरकार कई बार अपने ही द्वारा कुछ ऐसी जानकारियां देती है जो एक दूसरे के विरोधी होती है जैसे एक सरकार ने कहा कि भारत में गरीबों की संख्या से 30 करोड है एक सरकार कह देती है गरीबों की संख्या 33 करोड है एक सरकार कह देती है गरीबों की संख्या 39 करोड है अब सही क्या है पता ही नहीं चलता तो प्रोफिसर अरजुन सेन गुपता को कहा गया कि आप ठीक ठीक पता करके बताओ वास्तम में गरीब हैं कितने तो उन्होंने चार साल लगाया अध्यन किया अभ्यास किया बहुत बड़ी टीम उनके साथ खड़ी हुई और उस टीम ने जो रिपोर्ट बनाई वो बहुत तकलीफ देने वाली रिपोर्ट है वो संसद में रिपोर्ट प्रस्तुत हो चुकी है देश भर के अखवारों में छप चुकी है मैं सिर्फ आपको याद दिला रहा हूँ वो रिपोर्ट ये कहती है कि भारत में 115 करोड लोगों की जन संख्या में 84 करोड लोग गरीब है अब तक हम इस गलत फैमी के शिकार थे कि 37 करोड गरीब है 49 करोड गरीब है 33 करोड गरीब है लेकिन प्रोफसर अरजुन सेन गुपता की रिपोर्ट कहती है 84 करोड लोग गरीब है और कितने गरीब है ये भी उस रिपोर्ट में है उनका कहना है कि 84 करोड भारत वासियों को एक दिन में खर्च करने के लिए 20 रुपए नहीं है इतनी गरीब है और वही रिपोर्ट कहती है कि भारत में 50 करोड लोग तो इतने गरीब है 84 करोड के पास तो एक दिन में 20 रुपया नहीं है खर्च करने को उन 84 करोडों मैंसे 50 करोड इतने गरीब हैं कि उनके पास 10 रुपया नहीं है खर्च करने को 50 करोड भारतवासियों के पाद और उसी मैसे 25 करोड लोग इतने करीब हैं जिनके पास खर्च करने के लिए 5 रुपया नहीं है और 15 करोड इतने करीब हैं इस देश में जिनके पास खर्च करने को 1 रुपया नहीं है और 10 करोड भारतवासियों के पास तो 50 पैसे भी नहीं है खर्च करने को ये हमारे देश की नंगी वास्तविकता है कठोर सच्चा ही है जब ये रिपोर्ट आई ना सब के होश उड़ गए संसद में और संसद के बाहर और प्रश्ण चिन ये लग गया भारत देश के इविकास योजनाओं पर कि आजादी के 63 साल में हमने किया क्या गरीबी 84 करोड आजाद जब हम हुए 15 अगस्त 1947 को उस समय अंग्रेजों ने एक सर्वेक्षन किया था अंग्रेजी सर्वेक्षन के अनुसार इस देश में 4 करोड लोग गरीब थे 1947 पंद्रेजस्त को और उस सर्वेक्षन के बारे में उस समय कई भारत के जो अर्थशास्त्री थे उन्होंने ये कहा था कि अंग्रेजों ने ये संख्या जान बूज के कम दिखाई है ताकि सारी दुनिया में अंग्रेजों की बदनामी ना हो कि इतने गरीब भारत में आपने पैदा कर दिये तो इसलिए अंग्रेज कहा करते थे चार करोड गरीब है पंडि जवारलाल नहरू ने उसको संशोधित कराया जब वो प्रधान मंतरी हो गए तो उन्होंने एक कमिशन बनाया और कहा कि गरीबों की सही इस्थती बताओ तो 1952 में जब पहली पंचवार्श की योजना बनी इस देश में और लागू हुई तब नहरू जी ने कहा कि इस देश में वास्तविक गरीबों की संख्या 16 करोड है मान लिया 16 करोड है अब 16 करोड की जन संख्या 84 करोड हो चुकी है बहुत बड़ी संख्या है और पांच वर्ष की योजनाएं जो लागू हुई हैं गरीबों के लिए वो अलग हैं ये जो हैरान करने वाली बात है वो ये कि 1952 में हमने गरीबों को मदद करने के लिए एक योजना बनाई थी जिसका नाम है प्रथम पंचवार्शिक योजना और उसका मूल उग्देश्य था गरीबी दूर करना मुख्यो जाएगी लेकिन वो योजना पूरी हो गई गरीबी नहीं मिटी फिर दूसरी योजना आई वो पूरी हो गई तो भी गरीबी नहीं मिटी तीसरी योजना आई फिर भी गरीबी नहीं मिटी ऐसी 11 योजनाएं लागू हो चुके और हर पंचवार्श की योजना में गरीबी मिटाने के लिए 10 लाख करोड रुपई खर्च होता है आपके टैक्स का मेरे टैक्स का हर पंचवार्श की योजना आप जो सरकार को टेक्स देते हैं मैं जो सरकार को टेक्स देता हूँ उस टेक्स का दस लाख करोड सालाना खर्चोता है माफ करना पांच साल में खर्चोता है पंच वार्शे की युजना में तो एक योजना का दस लाग करोड तो एक सो दस लाग करोड रुपए खर्चो चुका है और गरीबी है कि बढ़ती ही जा रही है एक दिन मैंने हिसाब निकाला कि अगर हमने ग्यारे पंचवार शुक योजना इन नहीं बनाई होती थोड़ी देर के लिए और एक सो दस लाग करोड रुपए सीधे गरीवों में बाट दिया होता तो हर गरीब को डेल लाख रुपए मिल गया होता एक सो दस लाग करोड रुपए सरकार ने खर्च किया योजनाओ पर लेकिन गरीबी बढ़ती ही गई कम नहीं हुई काश ये पैसा सीधे गरीवों को बाट दिया जाता तो अब तक गरीबी मिट चुकी होती मने एक सो दस लाग करोड रुपए बहुत बड़ी रकम होती है सामन ने बात नहीं है 110 लाख करोड रुपए को कैलकुलेटर में लिखें तो कैलकुलेटर फेल हो जाता है कैसे फेल हो जाता है कैलकुलेटर में बारें अंक आते हैं और 110 लाख करोड लिखने में 16 अंक लगते हैं कैलकुलेटर में ये रकम आती नहीं है बहुत बड़ी रकम है एक दिन मैंने इस रकम का हिसाब निकाला था कि इस सोना खरीद लें 110 लाख करोड से सोना खरीद लें जो सबसे महगा है 17,000 रुपए का 10 ग्राम है इस समय तो 110 लाख करोड से सोना खरीद लें तो भारत देश का पूरा अंद्रप्रदेश, पूरा तमिलनाडू, पूरा केरल और पूरा करनाटक और महाराष्ट का आदा हिस्सा इतना बड़ा इलाका इस तेश का इस इलाके के एक एक गाउं की सड़क पर दस मिली मीटर मोटा सोने का पत्रा बिछा सकते। और दूसरा कैलकुलेशन बताता हूँ, कि अगर सोने का पत्रा दस मिली मीटर से पांच मिली मीटर कर दे, तो भारत के छे लाक अड़ती सजार तीन सो पैंसट सभी गाउं की सड़कों पर बिछा सकते हैं। इतनी बड़ी रकम है 110 लाक करोड, मामूली रकम नहीं है जो खर्च होई है। अब एक तरफ 110 लाक करोड का खर्चा भी हो गया और गरीबी भी नहीं मिटी, ये अफसोस की बात है। या तो ये पैसा खर्च ना हुआ होता, तो हम दिल पे पत्थर रख लेते, कि गरीबी इसलिए है कि हमारे पास पैसे ही नहीं खर्च करने को। लेकिन एक तरफ हमने 110 लाक करोड खर्च भी करा दिया, और गरीबी भी नहीं मिटी देश की, और उससे भी जादा तकलिफ इस बात को सोच कर होती है, कि ये 110 लाक करोड आपने दिया था, मैंने दिया था, खून पसिने की कमाई से, टैक्स के रूप में, वो खर्च हो चु इन 200 देशों की एक सूची बनाई जाती है, हर साल, सैयुक्तराश्ट महासंग नाम की जो संस्था है दुनिया की, ये सबसे गरीब देशों की एक सूची बनाती है हर साल, तो पिछले साल की सूची बनी, और उसमें बताया उन्होंने कि 86 देश दुनिया में सबसे साल करूं, महादरिद्र, 86 देश है, और उन 86 देशों की सूची में भारत का नंबर 70 है, इसका अर्थ समझ लीजे, दुनिया में 79 देश हमसे ज़्यादा आमीर है, जो महादरिद्र है, वो, हमसे भी ज़्यादा आमीर है, हमारी इस्ते उन महादरिद्र देशों में भी सबसे नीचे है, 70 वे नंबर मतलब सीधा सा ये है दुनिया में जो 86 देश महा दरिद्र हैं उन में से भारत से जादा दरिद्र देश सोले ही है और उन सोले में दो देश तो वो ही हैं जो भारत की अंग हैं पाकिस्तान और बंगला देश भारत का नंबर है उस सूची में 70 पाकिस्तान का नंबर है 71 बंगला देश का है 72 तो ये 70, 71, 72 तो एक ही कुनबा है ये तो कोई अलग-अलग है नहीं इलाका तो मतलब ये है कि 72 नंबर पे हम हैं उस सूची में और बहुत कठोर टिपणी उस रिपोर्ट में की गई जब मैंने वो पढ़ी अच्छी नहीं लगी मुझे सहिवतरास्ट महासंग का कहना है कि भारत की धरिद्रता के कारण गरीबी के कारण दुनिया की ओसत गरीबी बढ़ गई है भारत के कारण ओसत गरीबी बढ़ गई है पूरी दुनिया की क्योंकि सारी दुनिया में सबसे ज़्याद गरीब भारत में ही बसते है और भारत पाकिस्तान बंगला देश का मान ले तीनों को एक ही देश मान ले तो सारी दुनिया की गरीबी के ओसतन के लिए हम ही जिम्मेदार हैं वो रिपोर्ट ये कहती है क्योंकि हम आज़ादी के 63 साल के बाद भी इस गरीबी को मिटा नहीं पा इनकुल सहयोगी एक है बीमारी जिसको हम बेरोजगारी कहते हैं बेरोजगारी का क्या आलम है तो हमारी ये जो रिपोर्ट आई अरजुन सिन गुपता कमिशन की रिपोर्ट वो ये कहती है कि बेरोजगारी के सवाल को उल्टा समझने की जरूरत है सीधे सीधे ये कहना कि भारत में इतने भारत में इतने बेरोजगार हैं इस से जादा अच्छा ये पहले समझा जाए कि भारत में रोजगार कितने लोगों को है और ऐसा रोजगार जिसको हम सम्मान जनक कहें सम्मान जनक माने साल के 18 वर्ष में माने जब आदमी 18-19 साल का हो गया तब उसको कुछ रोजगार या नौकरी मिल जाए और 60 साल तक वो अबाद गती से चलती रहे कोई उसे चीने नहीं वो रोजगार उसके हाथ से जाए नहीं 18 से लेके 60 साल तक ऐसे कितने लोग हैं तो वो रिपोर्ट ने कहा कि भारत में जो पक्का रोजगार है जिनकी नौकरी कभी नहीं जाती ऐसे सिर्फ साड़े तीन करोड लोग है पूरे भारत में सिर्फ तीन करोड पचास लाग 115 करोड में जिनकी नौकरी कभी नहीं जाएगी जिनको रोजगार बहुत सम्मान जनक मिला हुआ है वो साड़े तीन करोड़ों लोग कैसे हैं तो उसका हिसाब है पूरा 14 लाख लोग तो सेना में हैं भारत की आर्मी में 14 लाख के आसपास सेना में, वायू सेना में, जल सेना में, तीनों में मिलाके 14 लाख है और करीब करीब 15-15 लाख हैं रेलवे में, इंडियन रेल, भारती रेल, और करीब करीब 17 लाख हैं बैंकों में, भारत की जितनी भी बैंके हैं, और करीब करीब 15-15 लाख हैं बीमा कमपनियों में, एजेंट से लेकर उपर तक, और करीब करीब 44 लाख के आसपास हैं केंदर सरकार के पब्लिक सेक्टर में, जैसे बी एची एल है, भारत है, वी इलक्रिकल्स लिमिटेड है, इस्टिल अथॉरिटी ओफ इंडिया 244 पब्लिक सेक्टर हैं, फिर उसके बाद केंदर सरकार का जो मंत्रा ले है, प्राइम मिनिस्टर का आफिस है, फिर बाकी 90 मंत्रियों के आफिसे में कामकरनेवाले हरस्तर के करमचारी, तो कुल मिलाकर सरकार के तंत्र में जो कामकरते हैं, और इसमें बो भी मैंने जोड़ दिये राज्य सरकारों के जो करमचारी हैं राज्यों के तेतीस राज्यों के राज्यस्तर के करमचारी मुक्य मंत्री राज्य पाल राज्य के मंत्री ये सब जोड़कर कुल साड़े तीन करोड लोग हैं जिनको पक्का रोजगार है जिनको सम्मान जनक नौकरी है और जरूरत पक्के रोजगार की भारत में 64 करोड़ लोगों को है जरूरत मतलब 64 करोड़ लोगों को सम्मानजनक काम चाहिए उसमें से साड़े तीन करोड़ को मिला हुआ है इसका माने साड़े साड़े करोड़ लोगों को दरदर भटकना है रोजगार के लिए इन साड़े साठ करोड लोगों में कुछ लोग हैं जो खेती करते हैं लेकिन खेती में सम्मान जनक खेती करने वाले मुश्किल से 10 से 15 करोड ही हैं जिनके पास 10 एकड से जादा जमीन है सम्मान जनक खेती वो कर पाते हैं बाकी की जमीन ही दो एकड़ से कम है भारत में किसानों की, तो उनको सम्मान जनक नहीं माना जाता, क्योंकि उनकी खेती तो घाटे में रहती है, दो एकड़ से कम जमीन, ऐसे भारत में 85 प्रतिशत किसान हैं, अब ये जो 85 प्रतिशत किसान हैं, जिनकी दो एकड़ से कम जमीन हैं यहीं लोग दर्बदर की ठोकरें खाते हैं कभी सड़क पर रिक्षा चलाते हैं कभी कहीं किसी का इट गारा बनाते हैं कभी कहीं कोई ठेली लगा लेता है सबजी बेच लेता है कभी कोई फुटपात पर कोई सामान रखके उसे बेच लेता है इस तरह के रोजगार में व उसमें ये 60 करोड 50 लाक लोग हैं जिनकी 12 महीने की कोई भी रोजगारी पकी नहीं किसी को साल में दो महीने काम मिलता है किसी को चार महीने मिलता है किसी को तीन महीने किसी को छे महीने ऐसा उनका चलता है और इनके उपर समय समय पर पुलिस के डंडे चलते रहते हैं वो बिच कारे कहीं सड़क पर बैठे हैं खोमचा लगा के पुलिस वाला आएगा मारेगा डंडा और नगरपालिका वाला आएगा ले जाएगा पैसे उनसे रोज भुगतते हैं वो इस बात तो साड़े साथ करोड लोग इस देश में दर्बदर की ठोकरे खाने को मجबूर है जिनको काम चाहिए और काम नहीं है हमारे पास खेती हमारे देश में अब इतने घाटे में चली गई है कि इस पर जिन्दा रहना संभव नहीं है लोगों का इतने घाटे में आ गई है खेती क्योंकि खेती के घाटे में आने का सबसे बड़ा कारण है किसानों के काम आने वाला जो यूरिया, डियेपी, सुपरफॉसफेट है किसानों के काम आने वाला जो एंडोसलफान, मेला, तियान, आदी-आदी की इतना शक दवाएं है ये पिछले 20 सालों में इतनी महंगी हो गई है कि गरीब किसान के बूते का नहीं रहा उनको डालना पहले यूरिया का एक कट्टा 50 किलो का 70 रुपए का था अब 300 रुपए का हो गया और 2-3 दिन के बाद वो साड़े 300 का होने जा रहा है डी-ए-पी पहले 3 रुपए किलो था अब 24 रुपए किलो हो गया 2-3 दिन के बाद ये 28 रुपए किलो होने जा रहा है डी-ए-पी सिंगल सुपर फॉसवेट 8 से 10 गुना महंगा हो गया किसानों के काम आने वाला डीजल जो कभी 3 रुपए 20 पैसे 3 रुपए 50 पैसे लीटर था अब वो 38 रुपए लीटर हो गया तो किसानों के काम आने वाली हर चीज महंगी पे महंगी हो रही है और किसान की पैदा की गई चीज हैं सस्ते से सस्ती बिक रही है गेहूं चावल चना दाल मतर तो खेती इतने घाटे में हैं कि हर दिन एक मिनट में इस देश के 33 किसान खेती छोड़ देते हैं हर दिन एक मिनट में 33 किसान खेती छोड़ देते हैं अब आप अंदाजा लगाओ एक मिनट में 33 किसान खेती छोड़ते हैं तो एक दिन में कितने मिनट होते हैं और एक साल में कितने मिनट होते हैं हर मिनट में 33 किसान खेती छोड़ते हैं कहां भागते हैं शहर में भागते हैं किस के लिए रोजगार के लिए शहर में कोई रोजगार रखा है उनके लिए वो दिल्ली जाते हैं, बंबई जाते हैं, कलकता जाते हैं मदरास चले जाते हैं और अंत में جہاں नहीं जाना चाहिए वहां पहुँन जाते हैं जुगी जौपडियों में मुंबई में धारावी नाम का एक एरिया है वहां की जुगी जौपडियों में लाकों लोग रहते हैं जहां हम एक मिनट खड़े नहीं हो सकते धारावी में इतना कीचड़, इतनी गंदगी, इतनी बदबू हम एक मिनट नहीं खड़े हो सकते और लोग वहाँ 20-20 साल से रहते है मैंने देखा है जुगी जोंपडियों के आसपास सरकार की कुछ योजनाओं के सीमेंट के पाइप पड़े रहते हैं नीचे डालने के लिए उन सीमेंट के पाइप में लोगों के सालों साल गुजरते इस भारत देश में शहर की जो आबादी है ना हैदराबाद, मदरास बैंगलोर, दिल्ली, कोलकता ये जो शहर माने जाते हैं मेट्रोस, इनकी आबादी का 65 प्रतिशत हिस्सा जुगी जोंपडियों में रहता है 65 प्रतिशत हर शहर का इंकलूडिंग हैदराबाद हैदराबाद का भी यही हाल है, सिकंदराबाद का भी यही हाल है, 65 प्रतिशत हिस्सा जुगी जोंपडियों में रहता है और मुझे इतना दुख है ये कहते हुए कि जुगी जौपडियों में जितने एरिया में जितने वर्ग फिट में पाँच पाँच लोग रहते हैं उतने छेत्र में तो जेल में कैदी भी नहीं रहते हैं दस फिट चौड़ी दस फिट लंबी सो वर्ग फिट की जुपड़ी में पाँच छे लोगों का परिवार है और हमारे जेलों में जो कैदी बंद है न तो एक कैदी को सामन रूप से पचास वर्ग फिट जगए होती है जेल में और यहाँ जेल के बाहर एक व्यक्ती को सामन रूप से दस पंद्रे वर्ग फिट की ही जगए उपलब्द है रहने के लिए उसी में सोना है उसी में हगना है उसी में मूतना है सब उसी में करना है और आप तो कलपना नहीं कर सकते कि वहाँ पीडियां दर पीडियां रहती हैं सास ससुरू भी रहते हैं उनके बेटा बेटी भी और बहू भी रहते हैं नाती पोते भी रहते हैं कैसे जीवन कटता होगा हम तो सोच नहीं सकते क्योंकि हमने कभी रहके नहीं देखा ऐसा बुरा हाल है देश का और दो तीन बातें उस रिपोर्ट में पढ़ने को मिली कि भारत में आजादी आगई आजादी के बाद सबसे बुनियादी चीज जो हर व्यक्ति को चाहिए स्वक्ष हवा वो उपलब्द नहीं है अब इस देश को स्वक्ष हवा के बाद चाहिए स्वक्ष पानी वो उपलब्द नहीं है इस देश को रिपोर्ट में कहा अरजुन सेन गुपता कमिशन की रिपोर्ट में 6,38,365 गाओं में से 5,00,000 गाओं में स्वक्ष पीने का पानी नहीं है लोगों के पास 5,00,000 गाओं और उन 5,00,000 गाओं का ये हाल है कि 10,00-15,00 लीटर पीने का पानी एक बाल्टी पीने का पानी लाने के लिए उन गाओं में माताओं को सवेरे 3,00 बजे सो कर उठना पड़ता है 2,5 मिल पैदल जाना पड़ता है एक बाल्टी पानी लाते हैं, फिर घर का खाना बनाती हैं, फिर दुबारा से एक बाल्टी लेके जाती हैं, फिर पानी लाती हैं, तो दुपहर का खाना बनता है, इसी में उनका जीवन खतम होता है, बाल्टी भर-भर के लाने में, पांच लाख गाओं का ये बुरा हाल है। रिपोर्ट का कहना है कि पांच लाख गाओं के नागरिकों को जहां जरूरत है वहां पीने का पानी नहीं मिल पा रहा है जहां जरूरत है घर के सामने नहीं मिलता है स्वक्ष हवा नहीं पीने का पानी नहीं और इससे भी जादा खराब बात उस रिपोर्ट में है कि भारत के गाओं में रहने वाली जो माताएं हैं बहने हैं उन में से दो तिहाई माने 75 प्रतिशत माताओं और बहनों को सबेरे सबेरे संडास जाने के लिए संडास घर की व्यवस्था नहीं है उनको सड़क के किनारे बैठना पड़ता है खुले में बैठना पड़ता है मैं कभी कभी गाओं में जाता हूं और मेरे जैसे लोगों के ऊपर मुझे गुस्सा आता है अपने ऊपर भी गुस्सा आता है जब मैं किसी गाड़ी में बैठके गाउं में जाता हूं किसानों के बीच में व्याख्यान देने और अक्सर शाम का समय होता है तो मेरी गाड़ी की हेड लाइट फड़ती है सड़क पर तो कई माताएं लोटा लेके खड़ी हो जाती हैं क्योंकि वो दैनिक काम के लिए बैठ साल से कर क्या रहे हैं अर्जुन सिन गुपता कमिशन की रिपोर्ट कहती है कि भारत की दो तिहाई माताओं के पास तो संडास है नहीं जाने के लिए दैनिक जीवन में इससे भी आगे वो ये कहते हैं कि ये दो तिहाई माताएं जब इसनान करती हैं तो चार पाईयां लग दालनी पड़ती हैं चालो तरफ से इधर एक चार पाईयां लगाई इधर एक लगाई और उस पर उनकी फटी हुई धोती डाली ताकि वो आड़ हो जाए और उसमें थोड़ा इसनान करके फिर वो चार पाईयां लगाने बातरूम नहीं है जब टॉयलेट नहीं है तो बात मिली होती और यह ऐसी दर्दनाक भारत की तस्वीर होती तो दिल पे पत्थर रख लेते कि चलो पांच साल में दस साल में पंद्रे साल में बीस साल में कुछ तो अच्छा होगा कुछ तो अच्छा होगा लेकिन यहां तो ऐसा हाल है 63 साल के बाद भी यही देखने को मिल रह अरजुन सेन गुपता कमीशन की रिपोर्ट कहती है कि भारत के आधे से जादा गाउं 50 प्रतिशत माने सबातीन लाक गाउं में बिजली का बल्ब अभी तक नहीं है बिजली का तार नहीं है करेंट नहीं मेरा जन मुत्तर प्रदेश के गाउं में हुआ अलीगड जिले में आपको हिरानी होगी यह अलीगड जिला दिली के बहुत नजदीक है राजधानी वहां से 130 किलो मीटर दूर है और मेरा गाउं अलीगड से करीब 60 किलो मीटर दूर है